शेयर भाव है पच्चीस रुपए का। ALok industries हो या फिर ऐसे कुछ जो छोटे छोटे शेयर हैं ना राहुल जी, चले बहुत हैं ये शेयर ये। अब क्यों चले हैं? चले थे, फिर से नीचे आ गए। आप ये देखेंगे तो करीब करीब उनतालीस चालीस रुपए के आसपास ALok industries का भाव चला गया था, वहां से फिर से गिर के ये अब उनतीस तीस रुपए के आसपास रह गया है। तो कोई बहुत रैशनल नहीं था कि चले क्यों थे ये। हालांकि पेरेंटेज ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्रीज की कंपनी है ये। राहुल जी करना क्या है? ALok industries ट्रस्ट करें या फिर अभी भी प्रॉफिट में है, प्रॉफिट समेटे किसी बेहतर स्टॉक में एंटर कर जाएं? अगर कर जाएं तो शेयर भी बता दीजिएगा।
तो ALok industries का अगर आप चार्ट देखेंगे तो कोई क्लियर व्यू नहीं बन रहा है कि ये स्टॉक यहाँ से और ऊपर जा सकता है या नीचे जा सकता है। बहुत ही साइडवेज वाला चार्ट है विथ नो क्लियर डायरेक्शन। क्योंकि रिलायंस का कंपनी है और क्योंकि बहुत न्यूज फ्लो हुआ है लास्ट एक दो साल में, आप नोटिस कीजिए स्टॉक चला है जैसे आपने राइटफुली कहा। मेरा मेरा तो व्यू यहाँ पे होगा कि purely from a technical point of view जिसका चार्ट और स्ट्रक्चर बहुत क्लियर है, better to move on that. But हाँ, ऐसे छोटे काउंटर्स हम आपको भी पता होगा कि तीस रुपए से पचास रुपए जाने के लिए ज्यादा टाइम नहीं लगता है, जैसे हिस्ट्री में हुआ है। स्टेबल काउंटर्स की अगर बात करें जिसमें मोमेंटम है, जैसे मैंने कहा कि पावर सेक्टर हम लोग बुलिश हैं, तो टाटा पावर एक स्टॉक है जो वो देख सकते हैं थोड़ा थ्री टू सिक्स मंथ्स नजरिया के लिए। फार्मा पैक में डॉक्टर रेड्डीज का चार्ट भी अच्छा लग रहा है, तो एक दो महीने के नजरिए के लिए डॉक्टर रेड्डीज भी देख सकते हैं।
टाटा पावर और डॉक्टर रेड्डीज ये कंसीडर आप कीजिए, ALok industries से निकल जाइए।